नवज़कार दोस्तों आप दिखें ने NDC News, मैं हूँ आपके साथ अरचना कौशल जो आपके लिए लेकर आती है हर बार कुछ चटपड़ी और स्पेशल स्टोरिज तो दोस्तों आज आपके लिए क्या है स्पेशल आईए देखते हैं इजिटल दुनिया में किसी भी इंसान की पहली प्रात्मिकता उसकी निचात ही है आए दिन फेस्बुक और जीमेल के जरीए लोगों की डाटा लीक होते रहते हैं वहीं अब एक ऐसी ही खबर आई है जो वाक्ते ही हरान कर देने वाली है एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि Elkatil के कुछ स्मार्टफोन में पहले से ही वाइरस मौचूद है रिपोर्ट के मताबिक Elkatil के फोन में वाइरस प्री इंस्टॉल ही है और अंग्रेजी वेबसाइट ZDNet की रिपोर्ट की माने तो Elkatil के स्मार्टफोन में वेदर और फोर्कास्ट और वर्ल्ड वेदर उसी के साथ के नाम का एक एप प्री इंस्टॉल आता है जबकि ये एप मेलवेर वाला है और हाल ही में एक सिक्योरडी एजेंसी की रिपोर्ट में इसका दावा भी किया गया था की रिपोर्ट की मताबिक Elkatil के PIXI4 और Elkatil A3 Max जैसी सीरियस के फोन में वाइरस वाला ये एप मौझूद है इस एप को TCL ने त्यार किया है अब स्ट्रीम्ज स्क्योरडी की रिपोर्ट में दावा किया गया है कि ये एप स्मार्टफोन की लोकेशन IMEI नंबर और E-mail ID जैसी जानकारियों को TCL तक पहुंचाता है ब्राजील, कुवेत और अफ्रीकी देशों में Elkatil के मुबाइल यूसर इस वाइरस से सबसे ज़्यादा प्रभावित है हाला कि इस एप को अब Google Play Store से हटा दिया गया है दोस्तों अगर आपको हमारी स्टोरी पसंद आई तो हमारी स्टोरी को लाइक, शेर, कमेंट करना न भूले और हमारे चैनल को करिए सब्सक्राइब